Hello everyone, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 where truth always exposes darkness. तो कैसे हैं सब लोग? I hope everyone is fine and you are taking good care of your health because health is the most important aspect, correct? So आज का टॉपिक कुछ इस तरह से है कि आपकी ज़िंदगी में ऑफ कोर्स अप्रत्याशित रूप से UNEXPECTED BLESSINGS, MIRACLES and ABUNDANCE क्या आने जा रहा है। सो, इससे पहले मैं क्या करूँगी, आपके जो प्रेजेंट सिचुएशन है उसको देखूँगी, उसके बाद हम देखेंगे आपके जीवन में क्या अप्रत्याशित रूप से आने वाला है। तो हम इस डेक से देखेंगे UNEXPECTED BLESSINGS, MIRACLES and ABUNDANCE, और यहाँ से हम देखेंगे आपके present condition. So let's see, let's find out. Universe पर गाइड्स प्लीज गाइड करें कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके ज़िंदगी में ऑफ कोर्स अप्रत्याशित रूप से क्या आने वाला है और उनके प्रेजेंट सिचुएशन में क्या है, उनके वर्तमान हालात किस प्रकार है। यूनिवर्स पर गाइड्स प्लीज गाइड करें, उनके वर्तमान हालात किस प्रकार है। We do have the exchanging gifts. Okay, यहाँ पे है फ्लेक्सिबल, यहाँ पे है breathe. Okay, we do have clean it up, और हमारे पास यहाँ पे है milk and honey. Bottom of the deck हमारे पास है truth be told, 14 number. So यहाँ पे सजिटेरियस की एनर्जी है, धनुराशि की है यहाँ पे, Leo, Taurus, Aquarius and Scorpio की एनर्जी है यहाँ पे। इसको मैं यहाँ पे रख देती हूँ। We do have as, uh, the sun card as Leo. बाकी जब हम देखेंगे वो डेक से, वहाँ से हमें और भी पता चलेगा। ओके, सो बेसिकली क्या है ना, आपके जो वर्तमान हालात है इसमें मैं देख पा रही हूँ कि काफ़ी प्रयास आप कर रहे हो, काफ़ी साधना आप कर रहे हो। जैसे कुछ चीज़ों को प्राप्त करने के लिए लोगों को बोला जाता है कि it's better to practice and not depend on luck. ऐसा बोला जाता है कि वो तो हमें पता नहीं कि हमारे डेस्टिनी में क्या है, लेकिन हार्ड वर्क ज़रूर अप्रिशिएटेड होता है। ठीक है, आपने काफ़ी एग्जाम्पल्स देखे हैं बहुत, ठीक है, और आपको ये चीज़ पता है, लेकिन कहीं ना कहीं पे हमारे पास जो है एविडेंसेस जो है वो कम होते हैं कि उसको सटीक प्रमाण करने के लिए। नाउ क्या होता है, सक्सेस हम मान लेते हैं कि it's a blend of good fortune and hard work, alright, but I do think so that आप अपने तरफ़ से बहुत कोशिश कर रहे हो आप, कहीं ना कहीं पे अपने इनर वर्क कर रहे हो, आप फोकस कर रहे हो on the right energy, positive होने की तमाम कोशिश किया जा रहा है। नेगेटिव कनेक्शंस जो आपके थे उससे आप डिटैच होने की कोशिश कर रहे हो। आप बहुत सारे वीडियो से सुन रहे हो कि आपको पीछे की तरफ़ मुड़ के देखना नहीं चाहिए, ऐसे भी पीछे मुड़ के देखोगे तो वो शैतान का ही होता है। इसलिए जब आप घर से कोई शुभ कार्य के लिए जाते हो तो वहाँ पे कहीं ना कहीं पे माना जाता है कि दैट यू शुड नॉट, ठीक है, लुक एट द बैक. ऐसा भी है आपकी फीलिंग्स काफ़ी ज़्यादा टूट चुका है, वो भी मुझे दिख रहा है। आप और पहले जैसा भरोसा नहीं करते हैं। You can not trust people because people have not given you the proper support. जो सपोर्ट उनको देना चाहिए था उन्होंने नहीं दिया, तो उसके नतीजे में क्या हो रहा है ना, आपको फिर किसी से उम्मीद ही नहीं है। आप लोगों के लिए जितना कर रहे हो that is a definitely great favour जो उनको होता है, बट वो आपके फेवर रिटर्न नहीं करते हैं। तो इसमें क्या होता है ना, सबसे ज़्यादा अगर अनहैप्पी कोई हो रहा है तो आप हो रहे हो, उससे ज़्यादा और कोई नहीं है। तो मुझे यहाँ पे इस तरह से दिख रहा है, बट फिर भी आपको ऐसा लग रहा है कि एक ना एक समय पे सब कुछ सही हो जाएगा, जो सत्य होता है वो सबके सामने आएगा ही, क्योंकि डिटेक्टिव हो, स्पाई हो, anywhere they always try to find out the truth, right. और सत्य क्या होता है, ट्रूथ, जितना भी उसको दबाया जाए, मैनिपुलेट किया जाए उसके साथ, एक ना एक समय में वो बाहर आएगा ही। फैक्ट्स एंड फिगर्स जो होते हैं, रिकॉर्ड्स होते हैं, बहुत सारे रिकॉर्ड्स होते हैं, बहुत कुछ चीज़ों का रिकॉर्ड होता है, कहीं ना कहीं पे उसको मैनिपुलेट किया जा सकता है। आजकल के समय पे तो बहुत सारे लोग मैनिपुलेट कर ही रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं पे क्या होता है ना, it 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 is like that कि आपको ऐसा लग रहा है कि ज़्यादा ही आपके आसपास के माहौल जो है वो ख़राब है, एडवर्स इफेक्ट आ रहा है आपके माइंड के ऊपर। सो इसलिए हो सकता है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा फोकस कर रहे हो on your root chakra, on your third eye chakra, basically on your throat chakra. Maybe you hesitate to speak something, उस तरह से। सो, कुछ लोगों के लिए मैं यहाँ पे ये भी देख पा रही हूँ कि आपका जो है कुछ समय से फोकस ज़्यादा ही लग्जरी के ऊपर, टू स्पेंड मोर, खर्चा ज़्यादा हो रहा है, इनकम उतना ज़्यादा नहीं है, लैविश लाइफ जीने का बहुत ज़्यादा तमन्ना है आपको, और वो आपके साथ होगा because you feel that you know what it is like, it is due to your fault, ठीक है, it had happened like that. So उस तरह से मैं यहाँ पे इस चीज़ को देख रही हूँ। नाउ आपके लिए बहुत सारे गेट्स, आपके लिए बहुत सारे एजेंसीज कहीं ना कहीं पे ओपन होंगे।
सो डेफिनेटली वो देखेंगे UNEXPECTED BLESSINGS, MIRACLES and ABUNDANCE. What is definitely coming towards you. You want a loyal relationship, you want a cute relationship, you want an affectionate partner, वो भी आप चाहते हैं, लेकिन आपको ऐसा नहीं चाहिए कि वो इंसान आपके साथ संपर्क रखे, उस समय के बाद उसका इंटरेस्ट आपसे चला जाए। और कहीं ना कहीं पे आप ऐसे ही कुछ फेस कर चुके हैं, आपको लगता है कि दुनिया में लोग ऐसे ही होते हैं। कुछ लोगों के लिए you want to travel abroad, you want to settle abroad, you want to make certain connections. तो चलो देखते हैं अप्रत्याशित रूप से क्या आ सकता है आपकी लाइफ में। यूनिवर्स पर गाइड्स प्लीज गाइड करें। Okay, so we do have the hermit. Okay, हमारे पास है page of strength, that is page of wands. We do have ace of strength, great. We do have four of charisma, four of pentacles. We do have the chariot card. We do have the king of wisdom. Okay. Bottom of the deck हमारे पास है queen of intelligence and seven of charisma, that is seven of pentacles. So आप अप्रत्याशित रूप से मुझे यहाँ पे इस तरह से दिख रहा है, maybe you will be called like by some companies to prove your talent, to prove your knowledge. जिस तरह से होता है ना कि एक ऐसा फोरम या मीटिंग रखा जाएगा बहुत सीनियर्स के साथ आपका, और वहाँ पे आपका स्किल टेस्ट होगा, ठीक है, आपका कॉम्पिटेंसी लेवल जो है वो चेक किया जाएगा। और शॉकिंगली आप बोल सकते हैं कि आप देखेंगे कि आपके परफॉर्मेंस या आपका टेस्ट स्कोर्स काफ़ी लोगों से बढ़िया है एटलीस्ट। एंड डेफिनेटली कुछ लोगों के लिए मे बी जो आप चाहते हो कि you wanted to explore different avenues, अलग अलग रास्ता आप ढूंढना चाहते थे, अलग अलग जगह पे आप जाना चाहते थे, you want to travel far away places, so वही हो रहा है। यहाँ पे कुछ मूवमेंट दिखाई दे रहा है। मे बी एजुकेशन लोन जो आपका सैंक्शन नहीं हो रहा था, maybe you wanted to go for abroad, तो उसके लिए पैसा दिखाना भी पड़ता है और खर्चा भी होता है ट्रांजैक्शंस में, ठीक है, यूनिवर्सिटी फीस पेमेंट करना पड़ता है जो हेफ्टी अमाउंट में होता है। So it will be like all clear. अच्छा, यहाँ पे टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, वृषभ, कन्या, मकर राशि, यहाँ पे है वर्गो, कन्या राशि, एरीज, लियो, सजिटेरियस, मेष, सिंह, धनु राशि, यहाँ पे है वृषभ, कन्या, मकर। And we do have the king of cups, which is the Cancer, Pisces and Scorpio. Basically I also do find like ऐसा शॉकिंगली आप बोल सकते हैं कि अनप्रेसिडेंटेड आप बोल सकते हैं कि आप कोई न्यू क्रिएट करने की कोशिश करेंगे। ऐसा है ना कि आप, आपका फोकस कहीं ना कहीं पे पास्ट के ऊपर था, पास्ट लॉसेस के ऊपर था, क्या मैंने इस तरह का प्रोजेक्ट किया था, इस तरह का बिजनेस में मैं इन्वॉल्व हो चुकी थी या हो चुका था और उसमें पूरी तरह से भरपाई मुझे ही करना पड़ा, लॉसेस तो मुझे ही झेलने पड़े, मुनाफा तो हुआ ही नहीं। तो आपका फोकस जो था कुछ नेगेटिव डायरेक्शंस पे ही आप जा रहे थे, बट अचानक आप देखेंगे कि you will get certain, ठीक है, अपॉर्चुनिटीज टू मतलब टू प्रोग्रेस, ठीक है, एडवांस, आप ऐसा ही सोचेंगे। कुछ लोगों के लिए मुझे यहाँ पे ये भी दिखाई दे रहा है लाइक you know what, आप जो खर्चा कर रहे थे, एक्सेसिव स्पेंडिंग हो रहा था आपसे, तो हो सकता है कि वो हो, लेकिन उसी मात्रा में इनकम जनरेट भी होगा। जो इनकम का कुछ प्रॉब्लम्स था वो नहीं हो, मतलब वो नहीं होगा उतना, क्योंकि आप कहीं ना कहीं पे जैसे होता है ना कि कुछ लोग बहुत ज़्यादा एक्सेसिवली बात करते हैं और कभी-कभी अपने बात को सीमित कर देते हैं, तो वो एक बैलेंस नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि आपका बात लोगों के साथ आप कभी-कभी बात करना बंद कर देंगे, आप कभी-कभी बहुत ज़्यादा बात करेंगे, तो डील्स एंड कॉन्ट्रैक्ट्स तो आपके पास फिर नहीं आएगा। सो, यहाँ पे मुझे इस तरह से दिख रहा है that you will be in a total balance state of mind, ठीक है, and definitely you will feel the energy कि नहीं, इस दुनिया में अगर मुझे जीना है, अगर सर्वाइवल होना है, ठीक है, यहाँ पे सर्वाइवल के लिए you have to mix with all the group of people, चाहे वो इविल हो, चाहे वो गुड हो, चाहे वो बेटर हो, चाहे वो बेस्ट हो, you have to mix and you have to, you can say, focus on your strength. आपको अपने जो है उसके ऊपर फोकस करना है, पॉजिटिव्स के ऊपर, ठीक है, लोगों की नेगेटिव्स के ऊपर तो आप फोकस नहीं करेंगे। जो आप कर रहे थे कहीं ना कहीं पे आप फॉल्ट फाइंड कर रहे थे, नहीं उसका ये दोष है, उसका ये है, क्योंकि आपको हर्ट हो रहा था वो चीज़, इसीलिए ना आप कर रहे थे, वरना आप भी क्यों करेंगे। लेकिन you will not focus on anyone, you will focus on yourself only at the same time. कुछ लोगों के लिए यहाँ पे मुझे दिख रहा है like master, you will be like expert, like you will be working like a pro. यहाँ पे बहुत सारे लोगों के लिए मुझे ये भी दिख रहा है लाइक करियर में बहुत ज़्यादा आपका अटेंशन जा रहा है और चाहे जितने भी लोग आपको कड़वा बात कहे, हार्श वर्ड्स कहे, ठीक है, आपको सत्य के साथ ही जितना भी कड़वा है उसमें ही चलना पड़े, लेकिन आप पीछे नहीं हटेंगे। You will be so much powerful in your own aura that people will come to you for advice. Even बाकी समय में भी ऐसा नहीं है, आप अपने फैमिली को भी समय देंगे और कहीं ना कहीं पे आप अपने बच्चे को भी समय देंगे और लोगों को हंसाएंगे भी, but at the same time you will also maintain distance also and you will focus on your career, on your education, उस तरह से।
And after having lot of patience वो मुझे दिख रहा है कि न्याय तो आपके साथ होगा ही होगा। At any cost you are going to get victory ठीक है? अगर आप उस लेवल पर आपका थिंकिंग है, ठीक है, लोगों से हटके है and you are doing lot of task also बहुत सारे काम भी कर रहे हो, लेकिन उसका जो है ना आपको कमाई हो रहा है उतना ज़्यादा या अप्रिसिएशन मिल रहा है, ठीक है, या रिकॉग्निशन मिल रहा है so you are going to get recognized कुछ फॉरेन कंपनीज़ के साथ आपका कोलैबोरेशन हो सकता है फॉरेन कंपनीज़ के साथ, ठीक है। Maybe they will be working in your country but maybe they are originally foreign brands ऐसा ही है, आप देखो बहुत सारे ब्रांड्स हैं लाइक like, uh, अगर हम बेवरेज की बेवरेजेस की बात करें, अगर हम चॉकलेट्स की बात करें so Cadbury is a foreign brand right but they work in India right उस तरह से हो सकता है कि कोलैबोरेशन हो। Okay so this is all about today's reading guys I hope you like it and if you like please do share and subscribe. Thank you so much for being with me. Love you a lot. Take care of yourself and claim this reading by 11 11. Thank you so much.